हाय दोस्तों, कैसे आप लोग? दिल थोड़ा सैड है आज और टॉपिक मेरे से रिलेटेड भी है और मैं इस टॉपिक को उठाना भी चाहता था, लेकिन समाज जिस डायरेक्शन में जा रहा है वहाँ पे लगता है कि इंसानों की ज़रूरत अब रही नहीं है। अ, अभी आपने एक लिफ्ट में देखा होगा कि एक लिफ्ट में, नोएडा की बात है शायद, एक लिफ्ट में एक लेडी पालतू कुत्ता लेके जा रही थी, उसने एक बच्चे को काट दिया और उन्होंने बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया उस पर कि बच्चे को काटा है, उसको दर्द हो रहा है। शायद इंसान कुत्तों से ज़्यादा प्यार करने लग गया है इंसान से। आज टॉपिक यही है और मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। मैं अपनी बात क्या बताऊं, कोई पर्सनल टॉपिक है तो मैं नहीं बताना चाहता हूं, लेकिन दिल बहुत दुखा। बता दूं, मैंने अपने एक दोस्त को मैसेज किया काफ़ी दिन पहले कि मुझे कुछ एक पर्सनल टॉपिक पे कुछ पूछना है। वो उस फील्ड के डॉक्टर थे, तो उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया, जबकि मैं उनका सीनियर था अपने कॉलेज में। उसके बाद मैंने उनको रिमाइंडर भी भेजा, उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। कुछ दिनों के बाद उन्होंने अपना एक उन्होंने एक डॉग वाला मैसेज भेजा जिसमें लिखा हुआ था कि इसमें कोई डोनेशन डाल दें, मैं डॉग पे चैरिटी कर रहा हूँ या कर रही हूँ, जो भी है। मैंने एक संस्था खोली है जो डॉग्स के लिए वैक्सीनेशन करेगी, जो आवारा कुत्ते हैं उनका पालन करेगी, उनकी सेवा करेंगे हम लोग, उसमें <laughs> डोनेट कर दो। मैं कहा पहले मेरी प्रॉब्लम तो सुन लो भाई, मैं इतने दिनों से यहाँ बैठा हूँ, हाथ जोड़ के आपसे अपॉइंटमेंट मांग रहा हूँ। वो भी डॉक्टर है, तो इसीलिए शायद मैं उनसे कोई ओपिनियन चाहता था और मेरी दोस्त भी थी, लेकिन शायद उन्होंने मेरी बात सुन तो ली उसके बाद, लेकिन पहले उन्होंने अपने कुत्ते की बात करी, कुत्तों अपने कुत्तों की बात करी। टॉपिक ये नहीं है, टॉपिक ये है कि आखिर लोग कुत्तों से इतना प्यार क्यों करते हैं। ऐसा नहीं कि मैं एनिमल लवर नहीं हूँ, मैं सच बोलूँ मैं एनिमल लवर भी हूँ, लेकिन उससे पहले उसके साथ मैं एक इंसान से भी प्यार करता हूँ। एक गाना था, आदमी हूँ आदमी से प्यार करता हूँ, ठीक है, तो वो भावना भी मन में है। और ये जो जंतु होते हैं, जीव जंतु, इनके प्रति भी प्रेम होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए, क्योंकि इनका कोई रखवाला नहीं होता। गली के कुत्ते जैसी किस्मत बदकिस्मत किसी को ना हो। आज इधर कल उधर, आज इधर से गाली खाता है, ठोकर खाता है, तो कल दूसरी जगह ठोकर खाता है। आ, लेकिन इसी के साथ जुड़ी कुछ और समस्याएं भी हैं जो मेरे साथ भी हुई हैं, और समाज इतना बदल रहा है। शायद अब पहला सवाल ये है कि आखिर कुछ लोग कुत्ता क्यों पालते हैं। सबसे बड़ा सवाल यही है, कुछ लोग आखिर कुत्ता क्यों पालते हैं और कुछ लोग ज़रूरत से ज़्यादा प्यार क्यों करते हैं कुत्तों से, इंसानों से कम। कुत्तों पे ज़्यादा विश्वास क्यों हो रहा है दुनिया को? ये ट्रेंड क्यों चेंज हो रहा है कि लोगों को इंसानों से ज़्यादा कुत्तों पे ट्रस्ट है? नंबर एक, ये माना जाता है कि कुत्ता एक बहुत वफादार जानवर है और कुत्ता आपको इंसानों से ज़्यादा प्यार कर सकता है, आपकी ज़्यादा देखभाल कर सकता है, ये बात फैक्ट है।
शायद यही एक रीज़न है। दूसरा, आज के समाज में जहाँ रिश्ते तार तार हो रहे हैं, लोगों को ट्रस्ट खत्म हो गया है इंसान का इंसान के ऊपर। इस वजह से भी उनको लगता है कि कुत्ता ही बेटर है। तीसरा, न्यूक्लियर फैमिलीज हो गई हैं, बच्चे बाहर चले जाते हैं, माँ बाप अकेले हो जाते हैं, या हस्बैंड की वाइफ डेथ हो गई, वाइफ की डेथ हो गई, अकेला इंसान है तो उसको कोई मिलता नहीं है, अपना दुख किसी के पास किसी के लिए कोई समय नहीं है, इसलिए भी वो कुत्ता पाल लेता है कि चलो कोई तो है जिसके साथ मैं अपना दुख दर्द शेयर कर सकता हूँ, है ना। तो एक ये रीज़न भी है। और कुत्ते वफादार होते हैं, आपकी रक्षा भी करते हैं, है ना, ये भी बात सच है। तो कुत्ता एक, अब आप सोचो कि लोग कुत्ता भी पालते हैं, बिल्ली भी पालते हैं, बड़े बड़े तरह तरह के जानवर पालते हैं, जैसे ही आपको सूट करता है। एनिमल लवर तो होते हैं, लेकिन सबकी अप्रोच थोड़ी थोड़ी अलग होती है। तो एनिमल लवर होना एक अच्छी बात है। मैं खुद एक एनिमल लवर हूँ, पर मैं कुत्ते से ज़्यादा मुझे बिल्ली प्यारी है, क्योंकि मैं थोड़ा सॉफ्ट हूँ। तो और या छोटे छोटे पपी जो हैं वो मुझे अच्छे लगते हैं। लेकिन सवाल यह है कि कहीं हम लोग इंसानों को, इंसान इंसान के प्रति इतना रूखा क्यों हो गया? क्यों इंसान का इंसान के प्रति मोह खत्म होता जा रहा है? क्यों इंसान को इंसान पे ट्रस्ट नहीं है? क्यों इंसान के पास इंसान के लिए वक्त नहीं है? मेरे जैसे इंसान के पास किसी के लिए वक्त नहीं है, बताओ। मैं उन डॉक्टर साहब को कितने दिनों से दो तीन बार मैसेज भेजा, मेरी, मुझे अपॉइंटमेंट दे दो, मेरी प्रॉब्लम सुन लो, जबकि वो मेरी जूनियर हैं। और क्या बोलूँ, नाम तो मैं नहीं बता सकता हूँ, है ना, किसी हालत में नहीं बता सकता हूँ किसी का भी। टॉपिक क्योंकि ये नहीं है, टॉपिक ये है कि आखिर समाज किस डायरेक्शन में जा रहा है। आ, मुझे लगता है कहीं ना कहीं इसके पीछे टूटते रिश्ते और हमारा जो समाज है जिसमें ये बनावटीपन, खोखलापन आ चुका है कि हम कुत्तों पे ज़्यादा विश्वास करने लगे हैं, इंसानों पे कम। पर मुझे कहीं ना कहीं ये भी लगता है कि सारे इंसान एक जैसे नहीं होते, ये बात भी मैं मानता हूँ। अच्छा बुरा समाज यहीं पे है। अगर आपको दो चार धोखा देने वाले मिलेंगे तो दो चार अच्छे इंसान भी मिलेंगे। इसका मतलब ये नहीं कि सारा समाज खराब हो गया, ठीक है। और ऐसे कुत्तों के साथ है कि अगर कुत्ते आपसे बहुत प्यार करते हैं तो कुत्ते ऐसे भी हैं जिन्होंने अभी एक लेडी की हत्या भी कर दी <laughs> काट काट के अपनी ही मालकिन की। और कुत्ते काटते, मुझे ही दो बार कुत्ते काट चुके हैं गली के। इसी वजह से मुझे अपना घर भी बदलना पड़ा। मैं सच बता रहा हूँ, मेरा घर एक कोठी के फ्लोर में था जहाँ पे कुत्ते इतने थे कि, और कुत्तों को जो पालने वाले होते हैं ना गली के, जो उनको खाना खिलाते हैं, वो एंड टाइम पे भाग जाते हैं जब कुत्ता किसी को काटता है, तो वो कोई पास नहीं आता फिर उस समय। वो कुत्तों को बहुत, और हमारे यहाँ ये भी है कि केतु है, इनकी सेवा करो तो आपको ये मिला। कुछ लोग इस प्यार में भी इनकी सेवा करते हैं कि हमें कोई बड़ा फल मिलेगा, उनके ऊपर वो ग्रहों का चक्कर है, ये भी होता है। लेकिन यही गली के कुत्ते जब किसी को काट लेते हैं तो कोई सामने नहीं आता, उस बेचारे को खुद ही पैसा भरना पड़ता है।
तो एक पालतू कुत्ते में और गली के कुत्तों में फ़र्क है, ठीक है। अब सरकार उनकी ले जाती है उनको कैस्ट्रेशन, उनकी नसबंदी करती है कि और बच्चे पैदा ना हो, उनको वैक्सीनेशन भी करते हैं लोग कि इनको अगर काट भी लें तो किसी को रेबीज़ ना हो जाए। पर सवाल यही है कि ये जो कुत्तों को पालते हैं, आवारा कुत्तों कुत्तों को उनकी रक्षा, उनकी सेवा करते हैं, तब ये कहाँ भाग जाते हैं जब कोई कुत्ता किसी को काटता है, एक आम आदमी को काटता है जो बेचारा चुपचाप। मेरे घर में आप यकीन नहीं मानेंगे, जो भी कोई डिलीवर करने आते थे, हमारा टेलर आता था, कोई भी आता था, कोई भी बंदा सामान लेके आता था, फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा लोगों को कुत्तों ने काटा और डर के मारे उन्होंने आना ही बंद कर दिया। उन्होंने बोला सर यहाँ नहीं आएंगे, जो मर्जी हो जाए। हमारे लिए कितनी बड़ी प्रॉब्लम हो चुकी थी सोचिए। फिर मुझे लगा नवनीत यार यहाँ से घर ही शिफ्ट कर दो ना, तो पार्किंग की प्रॉब्लम अलग है, कुत्तों की भी प्रॉब्लम है, तो भाई मैं सोसाइटी में आ गया जहाँ पे एक भी कुत्ता अंदर नहीं है। अब क्या बोलूँ मैं इसके बारे में, प्रॉब्लम तो है आवारा कुत्तों की, इससे निपटा कैसे जाए ये अपने आप में बहुत बड़ी समस्या है। जो एनिमल लवर है वो अपनी जगह ठीक है, भाई क्या करें इनका बताओ, और जिनको काटता है वो अपनी जगह ठीक है, भाई मुझे काट गया, मुझे रेबीज हो गई, फलाना हो गया, मर गया, उसकी व्यथा कौन सुने। तब तो ये एनिमल लवर सब भाग जाते हैं वहां से दुम दबा के, कोई नहीं आता उनकी हेल्प करने के लिए कि हम आपको टीका लगवा देते हैं या ये कर देते हैं। सच बता रहा हूँ, तब कोई सामने नहीं आता। तो प्रॉब्लम कहीं ना कहीं इन कुत्तों की प्रॉब्लम नहीं है, वो तो बेचारे ऐसे ही हैं, वो तो कुत्ते की ज़िंदगी ऐसी है, आवारा कुत्ते की जो किसी की ना हो, मैं कहता हूँ भगवान भगवान ऐसी ज़िंदगी किसी को ना दे। लेकिन इस समस्या का सॉल्यूशन क्या है? सॉल्यूशन तो भाई सर, सरकार को ही ढूंढना पड़ेगा कि इनका सॉल्यूशन क्या है। पर मेरा टॉपिक ये भी नहीं था कि इनका सॉल्यूशन क्या है। टॉपिक ये है कि हम कहीं ना कहीं इंसान के प्रति बहुत, इंसान इंसान से इतना दूर होता जा रहा है, कुत्तों के पास होता जा रहा है, तो ये आने वाले समय के लिए ठीक नहीं है। मैं सच बता रहा हूँ। लोग इंडिपेंडेंट हो रहे हैं, वुमेन इंडिपेंडेंट हो रही हैं, तलाक इतने बढ़ते जा रहे हैं, डाइवोर्स इतने बढ़ते जा रहे हैं, पैसा लोगों के पास आता जा रहा है, टाइम लोगों के पास इतना है, रिटायरमेंट की एज आती है तो उनको समझ ही नहीं आता करूं क्या। वो कहते हैं चलो भाई यही कर लो, कुत्ते पाल लो, कुत्तों की रक्षा कर लो, एनिमल लवर हो जाओ, एनिमल ये कर लो, एनिमल वो कर लो, या कुछ और कर लो, जो भी सोशल एक्टिविटीज़ है उनमें शामिल हो जाओ, अच्छी बात है, मैं कहता हूँ बहुत अच्छी बात है, कुछ करना चाहिए, बहुत ज़रूरी है। लेकिन इसके चलते आप ये मत भूलें कि सबसे पहले आप इंसान हो और इंसान का इंसान के प्रति भी उतना ही कर्तव्य है। अगर आप इंसान, आप एनिमल लवर हो, बहुत अच्छी बात है, लेकिन आप इंसान से इतने दूर क्यों हो गए? सच यही है, मेरा अपना मानना है, जो एनिमल लवर्स हैं कहीं ना कहीं वो इंसान से बहुत दूर जा चुके हैं। उसके पीछे मल्टीपल कारण मैंने बताए हो सकते हैं, उनकी पर्सनल लाइफ से रिलेटेड कारण हो सकते हैं, उनकी पर्सनैलिटी ऐसी है कि उनको इंसानों पे ट्रस्ट नहीं होता, या उनको एनिमल से बहुत ज़्यादा प्यार है। दो ही चीज़ें हैं, या तो आपको इंसानों पे ट्रस्ट नहीं है या फिर आपको जानवरों से बहुत ज़्यादा प्यार है, दो ही चीज़ें हो सकती हैं बस, ठीक है। तो दोनों ही चीज़ों में मैं कहता हूँ एनिमल लवर होना तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन इंसान पे इंसान पे ट्रस्ट खत्म हो जाना।
ये बहुत ख़राब हो रहा है जो आज के समाज में हो रहा है कि हमारा एक दूसरे पर विश्वास ख़त्म हो चुका है। और इसीलिए हम प्रेफरेंस कुत्तों को ज़्यादा देने लग गए हैं, आदमियों से कम, आदमियों को कम। मेरी हालत तो कुत्ते जैसी हो गई है। अपॉइंटमेंट मांगते मांगते, जबकि मुझे पता था इसका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। जिस पर्सनल ओपिनियन के लिए मैं मांग रहा हूँ। अंदर से मुझे ये भी पता था, शायद मैं टेस्ट ले रहा था एक। आ, कई बार मैं टेस्ट लेता हूँ लोगों का कि ये सच में इंसान खुद भी इंसान अभी है नहीं है या इन्होंने भी अपनी योनि बदल ली है। सॉरी दोस्तों आ, क्या बोलूँ मैं अब? मैं तो फिर भी बोलूँगा ठीक है एनिमल लवर हैं तो बहुत अच्छी बात है नफ़रत मत करिएगा एनिमल से जानवरों से नफ़रत मत करिएगा लेकिन इंसानों से भी नफ़रत मत करो दोस्तों ठीक है? सबसे पहले तो आप इंसान ही हो भगवान ने आपको एक गिफ्ट दिया है इंसान होने का ठीक है? तो अच्छी बात है, आप जानवरों की रक्षा कर रहे हो, आप, आपको भगवान बहुत वो देगा, लेकिन अपनों से दूर हो जाना, अपने अपने लोगों के लिए समय ना होना, पता नहीं मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं लोग अकेलेपन का बहुत शिकार हो रहे हैं, उनको समझ में नहीं आ रहा कि किस पे ट्रस्ट करें या ना करें। सारा कहानी प्यार की और ट्रस्ट की है, लव सेक्स एंड धोखा। <laughs> यहाँ पे मुझे लगता है लव डॉग एंड धोखा। चलो एनीवेज हर एक की अपनी ज़िंदगी है, हर एक का अपने का सोचने का ढंग है, पर मेरी सोच ये है कि रिश्तों में थोड़ी सी मिठास अगर बनी रहेगी तो आप जानवर को भी खुश कर सकते हो। और अगर जानवरों पे ही डिपेंडेंट रहना है, हमने एनिमल पे ही डिपेंडेंट रहना है तो इंसान इंसान से दूर तो होगा ही होगा। दोनों चीज़ें हैं, इंसान इंसान से दूर होता जा रहा है इसलिए डॉग एनिमल्स की तरफ जा रहा है, या उसको एनिम आदमियों पे ट्रस्ट ही नहीं रह गया है, एक इंसान को दूसरे इंसान पे ट्रस्ट ख़त्म हो गया है, या फिर उसको एनिमल से प्यार है, अंदरूनी प्यार है, ठीक है। तो एनीवेज जो भी था जैसा भी था, एक टॉपिक था, और इतना ही बोलूँगा कि भाई अगर आपने कुत्ता पाला हुआ है, पालतू कुत्ता है, तो आप, ये आप ही की ड्यूटी है कि आप अपने अड़ोसी पड़ोसी का ध्यान रखें, ठीक है। ये ना हो कि एनिमल लवर चक्कर दिखाने के लिए और आप ऐसे बन जाते हो बस जैसे आप भगवान हो, बाकी सब जो एनिमल नहीं पालता या उसकी देख रेख नहीं करता वो सब दुश्मन है एनिमल्स के, ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन हाँ, इंसान को भी थोड़ा सा वक्त दे दोगे तो बहुत बड़ी बात होगी, नहीं तो मेरा जूता मेरा कुत्ता है जापानी, ये पतलून हिंदुस्तानी। जी हाँ, ज़िंदगी अब यही रह गई है, बस ऐसी चलती रहेगी, कुछ इंसानों के साथ और कुछ जानवरों के साथ। इंसान खुद जानवर से बदतर ज़िंदगी जी रहा है, ये बात सच है। इस कोविड में इंसान ने कुत्ते से भी बदतर ज़िंदगी जी है, उनकी हेल्प भी कुछ लोगों ने करी है। थैंक यू वेरी मच जिन्होंने इंसान की भी हेल्प करी है। कुत्तों की हेल्प तो आप कर रहे हो, पर इंसान की हेल्प जो लोग करते हैं मैं उनको भी नतमस्तक होता हूँ। थैंक यू, शुक्रिया।